जिले में विगत दो दिनों से मिचौंग तूफान का असर देखने को मिल रहा है। जिले भर में लगातार रुक रुक कर बारिश हो रही है। इसका सीधा प्रभाव धान खरीदी पर पड़ा है। दो दिनों से धान खरीदी बंद है। साथ ही आने वाले दो दिनों में धान खरीदी की उम्मीद नहीं है, क्योंकि फंड में पानी और नमी के कारण धान खरीदना संभव ही नहीं है। वहीं बेमेतरा जिले में एक उपार्जन केंद्रों में धान खरीद का कार्य किया जा रहा है, जहां अब तक उनतालीस हजार किसानों से एक लाख पैंसठ हजार मैट्रिक टन से अधिक की धान लिया जा चुका है। कलेक्टर पीएस एल्मा ने जिले के सभी नोडल अधिकारियों को निर्देश कर बारिश के दौरान फंड में धान कैप कवर कर रखने कहा गया है।